हेलो गाइस, आज हम लोग बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ पढ़ने वाले हैं। वो पढ़ने के लिए प्लीज एक क्विक रिविजन अच्छे से कर लीजिए। आगे का जो भी है वो बहुत इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस और रादर न्यूमेरिकल्स के समय भी हमें चीज़ें समझने के लिए काम में आने वाला है। सबसे पहले साउंड का डेफिनेशन क्या था? Form of energy which produces sensation of hearing in our ears. Sound को प्रोड्यूस कैसे करते थे? वाइब्रेशन से वो एक्टिविटी देखे थे। वाइब्रेशन क्या होता है? Rapid to and fro movement होता है ऑब्जेक्ट का। ह्यूमंस में वोकल कॉर्ड के थ्रू होता है, ठीक है। और तरीके क्या थे? स्क्रैचिंग, स्क्रैचिंग था, रबिंग था, प्लकिंग, ब्लोइंग, शेकिंग, ये सब चीज़ें देखा था हम लोगों ने। प्रपोगेशन ऑफ साउंड में क्या देखा था? पहले मीडियम देखा था। मीडियम क्या था? Matter और सब्सटेंस थ्रू विच साउंड या वाइब्रेशन is transmitted, ठीक है। अब ये मीडियम सॉलिड, लिक्विड या गैस कुछ भी हो सकता था। मेजरली हम लोग गैस यूज करते हैं, सबसे ज़्यादा कॉमन। अब ऑब्जेक्ट या फिर सॉरी ऑब्जेक्ट नहीं, हमारी साउंड ट्रैवल कैसे करती थी? Vibrating object to and fro move कर रहे हैं, उससे पार्टिकल्स मूव कर रहे हैं, तो वो मीडियम के पार्टिकल जो एडजेसेंट है उस पर अपना फोर्स लगाएगा, अपनी एनर्जी ट्रांसफर करेगा, फिर ये अपना वाइब्रेट होना शुरू होगा, फिर ये अपनी एनर्जी एडजेसेंट वाले को देगा और खुद रुक जाएगा, यानी खुद इक्विलिब्रियम में आएगा। ऐसे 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 कर करके कर करके कर करके हमारा ट्रांसफर होता था एनर्जी, और कहाँ पहुँचता था? रिसीवर के ईयर तक के। चलिए ठीक है। फिर हमने वेव के बारे में पढ़ा था। वेव क्या था? Vibratory disturbance in a medium which carries energy from one point to another without there being direct contact between two particles या between the two points. Particle यहाँ से यहाँ नहीं आता था, हमारे पार्टिकल की सिर्फ एनर्जी ट्रांसफर होती थी। ये चीज़ हमने देखा था। साउंड को हम वेव जैसा विजुअलाइज कर सकते हैं। फिर क्या था ये, चलो ये जब हमारे एक रीजन में रेगुलर से ज़्यादा नंबर ऑफ पार्टिकल्स हो, मतलब डेंसिटी ज़्यादा हो या प्रेशर ज़्यादा हो, उस रीजन को बोलते हैं हम लोग कंप्रेशन। जब टू टू मूवमेंट होता था ना, यानी आगे मूवमेंट होता था, तो वो कंप्रेशन क्रिएट करता था। वैसे ही अगर एक रीजन में इक्विलिब्रियम या नॉर्मल से कम नंबर ऑफ पार्टिकल्स है तो इसे बोलते थे हम लोग रेयरफैक्शन, जिसे हम कैपिटल आर से रिप्रेजेंट करते थे। चलिए ठीक है। फिर साउंड को हम मैकेनिकल वेव बोलते थे, क्यों? क्योंकि उसे एक मीडियम लगता था ट्रैवल करने के लिए एनर्जी। जिस एनर्जी को ट्रैवल करने के लिए मीडियम नहीं लगती है उसे हम लोग क्या बोलते थे? उसे हम लोग इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव कहते थे। एग्जाम्पल फॉर क्या कहते हैं, मैकेनिकल वेव साउंड होता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक के लिए एग्जाम्पल अपन यूज कर सकते थे लाइट। एक्सपेरिमेंट याद है ना बेटा आपको? बेल जार, बेल लटका हुआ, वैक्यूम पंप, आवाज़ कम होती जा रही है, मतलब वैक्यूम में अपनी आवाज़ ट्रैवल नहीं करती है। चलिए ठीक है। फिर हम लोगों ने पढ़ा था लॉन्जिट्यूडनल एंड ट्रांसवर्स वेव के बारे में। साउंड लॉन्जिट्यूडनल वेव होती है, बट होता क्या था बेटा, एक ऐसा वेव जिसका क्या कहते हैं डायरेक्शन ऑफ क्या कहते हैं movement of particle and propagation of wave parallel हो, वो हो जाता है लॉन्जिट्यूडनल, और यही दोनों का परपेंडिकुलर हो तो हो जाता था ट्रांसवर्स। हम लोग वैसे मेजरली लॉन्जिट्यूडनल के बारे में ही पढ़ते हैं। अब देखिए बेटा, लॉन्जिट्यूडनल वेव जो है हमारी वो क्या क्रिएट करती थी? कंप्रेशन एंड रेयरफैक्शन, जबकि ट्रांसवर्स वेव हमारी क्रेस्ट यानी ऊपर वाला और नीचे ट्रो प्रोड्यूस करती थी। एग्जाम्पल लॉन्जिट्यूडनल वेव का था साउंड और ट्रांसवर्स वेव का था लाइट। यहाँ तक कि हमने पढ़ा था। फिर हमने एक और डायग्राम जो देखा था, वो डायग्राम एक बना लेता हूँ मैं, वो एवरेज डेंसिटी या प्रेशर अगेंस्ट डिस्टेंस का देखा था हम लोगों ने।
कुछ मान लीजिए मैं अभी ऐसा बनाता हूँ डायग्राम, ये क्या है मेरा डेंसिटी बोल सकते हो या फिर प्रेशर का बोल सकते हो। वाई एक्सिस पर डेंसिटी प्रेशर दिख रहा है, एक्स एक्सिस पर मेरा डिस्टेंस दिख रहा है। ये जो है बेटा ये जीरो नहीं है, ये एक्स एक्सिस वाई एक्सिस जैसा नहीं है, ये जीरो नहीं है। मान लीजिए ये, नहीं तो काम करते इसको ऐसा बनाते हैं मुझे कि ये मेरे नीचे जो है ये एक्स एक्सिस है, ये मेरा डिस्टेंस का ग्राफ वो है। अब ये जो है ये एवरेज डेंसिटी दिखा रहा है मुझे, एवरेज डेंसिटी या फिर एवरेज प्रेशर। ये जो है सबके सब मेरे ये हाईएस्ट डेंसिटी वाले हो रहे हैं और नीचे वाले जो है ये, ये जो है ये मेरा लोएस्ट प्रेशर वाला हो रहा है, ये लोएस्ट डेंसिटी वाला हो रहा है। अब देखिए अपन इसमें आज नई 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 चीज़ें सीखने वाले हैं। वैसे ये याद है ना, इसको बोलते थे क्रेस्ट, इसको बोलते थे ट्रो। क्रेस्ट यानी पीक, ट्रो यानी कि वैली जैसा, ठीक है। आज सबसे पहला डेफिनेशन हम देखते हैं वेवलेंथ का। वेवलेंथ का बेटा ये दो कॉन्जिक्यूटिव क्रेस्ट या दो कॉन्जिक्यूटिव ट्रो के बीच का जो डिस्टेंस होता है उसे बोलते हैं हम लोग वेवलेंथ। तो क्या होता है ये distance between two consecutive, two consecutive crest और two consecutive troughs, two consecutive trough या two consecutive compression and two consecutive rarefaction को क्या बोलते हैं हम। देखिए इन नोट्स में एक बार देखे थे हम लोग, ये देखिए ये जो डायग्राम हमने देखा था लास्ट टाइम, याद है ना। तो दो कॉन्जिक्यूटिव क्रेस्ट या दो कॉन्जिक्यूटिव ट्रो के बीच का जो डिस्टेंस होता है उसे वेवलेंथ बोलते हैं। ये आप देख पा रहे होगे ना, मैं आपको सिंपल बताने वाला हूँ वैसे। ये देखिए ये, ये हमारा क्या हो गया है, ये हमारा वेवलेंथ हो चुका है। एक second, between two consecutive crest and trough बोलिए, टू कॉन्सेक्यूटिव क्रेस्ट कंप्रेशन और रेयरफैक्शन, आप कुछ बोल सकते हैं, मान लीजिए कंप्रेशन एंड रेयरफैक्शन बोलते हैं। तो देखिए हमें ये पता है ये कंप्रेशन वाला रीजन होता है और ये रेयरफैक्शन वाला रीजन होता है। तो मेरा बेसिकली अगर देखा जाए तो मेरा वेवलेंथ ये वाला हो गया, या फिर ये वाला रीजन मेरा वेवलेंथ हो गया। मेरा वेवलेंथ को अपन रिप्रेजेंट करते हैं लैम्डा से। कैसे करते हैं? लैम्डा, लेमड़ा नहीं बेटा, लैम्डा, लैम्डा से रिप्रेजेंट किया जाता है, ठीक है। ये एक सिंबल है, ध्यान रख लीजिए। इसका बेटा एस आई यूनिट, क्योंकि डिस्टेंस है तो एस आई यूनिट उसका मीटर होता है, सिंपल है, समझा आपको। तो देखिए ये मेरा क्या हो चुका है अभी, ये मेरा लैम्डा हो चुका है, इसको भी मैं लैम्डा बोल सकता हूँ। कई बार ये लोग क्या पूछते हैं, ये इतना डिस्टेंस, ये इतना डिस्टेंस क्या हो जाएगा, ये बेटा आधा लैम्डा होगा, ये लैम्डा बाय टू, कंप्रेशन से रेयरफैक्शन तक का डिस्टेंस आधा लैम्डा है, लैम्डा बाय टू होता है। चलिए ठीक है सर, एक चीज़ बताइए कि क्या ये वाला डिस्टेंस और ये वाला डिस्टेंस इक्वल है क्या? हाँ बेटा, कोई भी दो कॉन्सेक्यूटिव कंप्रेशन या दो कॉन्सेक्यूटिव रेयरफैक्शन आप उठा लो, दोनों के बीच का डिस्टेंस हमेशा इक्वल रहेगा, वो रहेगा लैम्डा, ठीक है, जिसे हम लोग वेवलेंथ बोलते हैं। चलिए ठीक है, अब नेक्स्ट चीज़ पढ़ते हैं अपन लोग।
नेक्स्ट है फ्रीक्वेंसी। बेटा फ्रीक्वेंसी क्या होती है? एक चीज होने कितनी बार हो रही है। जैसे आपको कई बार होता है this is happening very frequently ना, जैसे आप गाली खाते होगे, आप होमवर्क करके कई बार नहीं आते होगे, तो आपको बोला जाता होगा you have not been doing homework very frequently. Frequently का मतलब फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी मतलब कितना ज़्यादा बार एक इवेंट अकर कर रही है, मतलब how frequently is an event occurring. क्या हो जाता है ये? ये डेफिनेशन नहीं है बेटा क्या, how frequently is an event occurring, ठीक है। अब बेटा देखो, पहले अपना इवेंट के पहले एक ऑसिलेशन का मतलब समझते हैं, ये उसका डेफिनेशन नहीं था। एक ऑसिलेशन का मतलब क्या होता है पहले अपना वो समझते हैं। ये देखिए यहाँ आप समझते हैं, आप कंप्रेशन से रेयरफैक्शन से वापस से कंप्रेशन पे आए, पूरा घूम के, यानी कंप्रेशन टू रेयरफैक्शन टू वापस कंप्रेशन, आप ये बोल सकते हैं, सॉरी, या फिर रेयरफैक्शन से कंप्रेशन से वापस से रेयरफैक्शन, ये पूरा मूव करके जो हम लोग आते हैं ऐसा, उसे क्या हो जाता है, एक ऑसिलेशन। तो ऑसिलेशन का मतलब क्या हो जाएगा, चेंज इन डेंसिटी बोलो या प्रेशर बोलो, from max to min and back to max, back to max. मतलब कंप्रेशन से रेयरफैक्शन से वापस कंप्रेशन, ये पूरा जो हुआ है इसे क्या बोलेंगे हम लोग, एक ऑसिलेशन। सिंपलर लैंग्वेज में बताता हूँ, जाओ। चिड़िया को उड़ते हुए देखा है, ये वाली, मुझे मैं बीच मान दी, हाँ ये चिड़िया उड़ रही है, तो विंग यहाँ पे वो नीचे लेके गई, फिर अब ऊपर लेके आई, ये हुआ उसका एक ऑसिलेशन, समझा। या स्विमिंग करते हो, ये ऐसा होता है आपका, आप पहले एक हाथ ऐसा करते हो फिर दूसरा हाथ ऐसा करते हो, ये पूरा का पूरा एक ऑसिलेशन। ये एक ऑसिलेशन नहीं हुआ, ये फिर ये, ये एक ऑसिलेशन, इसके बाद में तो वो चीज रिपीट होती है ना सिर्फ, तो ये ऑसिलेशन हुए जा रहे हैं, या फिर ये ऑसिलेशन हुए जा रहे हैं मेरे, देखिए ये दो ऑसिलेशन हो गए, समझा। तो वैसे कंप्रेशन से रेयरफैक्शन से कंप्रेशन आ गया, तो यही चीज अपने आप को रिपीट करते रहेगी, तो इसे बोला जाता है वन कंप्लीट ऑसिलेशन, ठीक है। अब अपन लोग इसके डेफिनेशन के पास है बेटा। डेफिनेशन क्या है, it is number of oscillations per unit time. Number of oscillations per unit time मतलब number of oscillations divide by time. तो अपना फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला क्या बन गया, implies frequency is equals to number of oscillations upon time. अब देखो फ्रीक्वेंसी को नहीं सर म्यू करके स्टाइलिश we से भी रिप्रेजेंट किया जाता है, या फिर आप एफ से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं।
ठीक है, आप दोनों से रिप्रेजेंट कर सकते हो। मैं एफ से करता हूँ, वैसे स्कूल वाले म्यू से करते हैं, तो आप देख लीजिएगा आपके स्कूल में अलाउड है एफ से रिप्रेजेंट करना तो बधाई हो, नहीं है तो आपको म्यू से ही करना पड़ेगा। तो एफ या फिर म्यू, देखिए म्यू ऐसा स्टाइलिश we है, is equal to number of oscillation को एन से रिप्रेजेंट करते हैं, टाइम को टी से रिप्रेजेंट किया जाता है, समझा। तो एग्जाम्पल समझाता हूँ किसी, अ, एक सेकंड, इसका एसआई यूनिट बता देता हूँ पहले तुम्हें। इसका एसआई यूनिट होता है हर्ट्ज, जिसे हम एच जेड से रिप्रेजेंट करते हैं। क्या होता है? हर्ट्ज, ठीक है। अब देखिए बेटा, किसी ने बोला कि, अम, मेरी स्विमिंग में हाथ घुमाने के ऑसिलेशन की फ्रीक्वेंसी या फिर हाथ घुमाने की फ्रीक्वेंसी है टेन, वैसे होगी बहुत ज़्यादा हो गया बट स्टिल मान लो। इसका मतलब क्या है, बंदा ये जो कर रहा है ना ऐसे दस बार कर पा रहा है एक सेकंड में। ये चिड़िया ने बोली मेरी विंग्स को फ्लैटर करने की फ्रीक्वेंसी है फिफ्टी टू, मतलब एक सेकंड के अंदर फिफ्टी टू बार वो ऐसे ऐसे ऐसा कर चुकी है, समझा। फिफ्टी टू हर्ट्ज बोल रही है ऑब्वियसली, ठीक है। अब देखो जैसे अपना मीटर, सेंटीमीटर, किलोमीटर, मेगा वो अलग अलग होते हैं, वैसे ही हर्ट्ज के इसमें छोटे और बड़े यूनिट्स होते हैं। तो बचे हुए यूनिट्स में एक बार दिखा देता हूँ आप लोगों को कि मान लीजिए किलो हर्ट्ज होता है ten raise to three hertz, या हो गया मेगा हर्ट्ज, मेगा हर्ट्ज ये होता है ten raise to six hertz, milli hertz होता है अपना ten raise to minus three hertz, micro hertz होता है ten raise to minus six hertz, nano hertz होता है ten raise to minus nine hertz. समझा? ये ये अलग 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 है, आपके नोट्स में दिया हुआ है, रट सकते हो उसे, कोई वो नहीं है। तो अगर किसी ने बोला कि कोई चीज़ होने की फ्रीक्वेंसी फाइव हर्ट्ज है, मतलब एक सेकंड में वो पूरे कंप्लीट पांच ऑसिलेशन कर रहा है, ये समझिए ना आपको। चलिए ठीक है, अब नेक्स्ट डेफिनेशन के ऊपर आते हैं। थर्ड, सो सॉरी, थर्ड है टाइम पीरियड। बेटा देखिए पहले तो आप समझिए टाइम पीरियड को हम कैपिटल टी से रिप्रेजेंट करते हैं। ये जो टी है ना, ये टाइम पीरियड नहीं था, ये वाला, ये कंफ्यूज मत हो जाइएगा। This is not time period, this is simply time, time of observation. यानी क्या आपको बता देता हूँ, अगर मान लीजिए चिड़िया अपना विंग्स किए जा रही थी, किए जा रही थी, आपने दस सेकंड अगर ऑब्जर्व किए तो आपका टाइम ऑब्जर्वेशन वाला ये दस हो जाएगा। और वही चिड़िया ने अपना फ्लटर किया अगर हज़ार बार की थी तो नंबर ऑफ ऑसिलेशन कितना हो जाएगा, हज़ार, तो हज़ार बाई दस हंड्रेड हर्ट्ज हमारी फ्रीक्वेंसी हो जाएगी। ये टाइम पीरियड इसमें कुछ भी नहीं है। टाइम पीरियड मैं आपको नहीं, पहले हटा देता हूँ, ये टाइम पीरियड मैं आपको बताता हूँ होता क्या है। टाइम पीरियड को टी से रिप्रेजेंट करते हैं। ये क्या है, it is time needed for one complete oscillation.
सर मतलब क्या? देखो अभी अपने फ्रीक्वेंसी देखा, फ्रीक्वेंसी क्या होता था कि सर एक सेकेंड में कितनी बार आप कोई इवेंट पूरा कंप्लीट करते हो, ऐसा या ऐसा वाला, जो भी बॉक्सर्स के लिए शायद से ऐसा होता होगा, I don't know, जो भी होता होगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है टाइम पीरियड, टाइम पीरियड क्या होता है, आपको एक बार करने को कितना टाइम लग रहा है। मतलब अगर मैं स्विमर हूँ तो ये ऐसा करने में कितना टाइम लग रहा है, या मैं चिड़िया हूँ तो मुझे ये ऐसा करने में कितना टाइम लग रहा है, सिर्फ एक कंप्लीट ऑसिलेशन के मुझे कितना टाइम लग रहा है, समझा ये चीज़? It is time needed for one complete oscillation. ये टाइम है तो इसका भी एस आई यूनिट मेरा क्या रहने वाला है, सेकेंड रहने वाला है। अब देखो ना फ्रीक्वेंसी और टाइम पीरियड कैसे मस्त तरीके से रिलेटेड है। पहले बताता हूँ, frequency is equal to one upon time period, मतलब मैं लिख सकता हूँ F is equal to one by capital T, small T नहीं बेटा, कंफ्यूज नहीं होना। देखो टाइम ऑब्जर्वेशन का और टाइम पीरियड में डिफरेंस है। आप चिड़िया को दस मिनट से देख रहे हो, चिड़िया अपना ये किए जा रही है, तो दस मिनट यानी छह सौ सेकंड आपका टाइम स्मॉल टी हो गया। बट अगर आपने नोटिस किया एक बार करने के लिए उसे जीरो पॉइंट टू सेकंड लगते हैं, तो उसका टाइम पीरियड जीरो पॉइंट टू सेकंड हो चुका है, ठीक है। अब ये फ्रीक्वेंसी और टाइम पीरियड का रिलेशन है, F is equal to one by capital T. अब मैं बताता हूँ ये कैसे आया रिलेशन, डेरिवेशन पूछेंगे नहीं, मैं आपको बता देता हूँ मैं। मान लीजिए दिया हुआ है फ्रीक्वेंसी ऑफ एन इवेंट, कुछ भी हो सकता है, ऑफ एन इवेंट कितनी है मेरी, फाइव हर्ट्ज है। इसका मतलब क्या हुआ, एक सेकेंड में वो कितनी बार हुआ, फाइव टाइम्स हो रही है, फाइव हर्ट्ज में फाइव टाइम्स हुआ है, ठीक है। तो एक सेकेंड्स में, एक सेकेंड्स में वन टाइम होगा ये। अगर एक सेकेंड में पांच बार तो कितने सेकेंड में एक बार, तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते, इतने में इतना उतने में कितना करके, तो five into x is equal to one into one, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी वन अपॉइंट फाइव आ जाएगी। देखिए ये एक्स क्या था मेरा, टाइम पीरियड था, एक सॉरी आ जा मेरे भाई, हाँ देखिए एक्स क्या था मेरा, टाइम पीरियड था, वन अपॉइंट फाइव क्या था मेरा, फ्रीक्वेंसी था। तो T is equal to one by F बोलो, या फिर इधर उधर करके F is equal to one by T बोल लो, आपका ये रहेगा। ये डेरिवेशन पूछते हैं, सिर्फ बताने के लिए बताया था मैंने आपको, समझा क्या? तो अगर मान लो मैंने आपको बोला है my frequency is hundred hertz, obviously my time period क्या है, कुछ नहीं, वन अपॉन हंड्रेड हो जाएगा। या फिर अगर मैंने बोल दिया my time period है zero point two, then what is my frequency, तो वन अपॉन जीरो पॉइंट टू हो जाएगा, खत्म, समझा, विच will be five. पक्का समझ आई चीज़ क्या हो रही है? तो ये बड़े फॉर्मूले याद रखिएगा, न्यूमेरिकल अपन नेक्स्ट लेक्चर्स में करने वाले उसमें करेंगे कवर। फ्रीक्वेंसी का आपने पहले एक फॉर्मूला देखा था, number of oscillation per unit time, मैंने एन अपॉन स्मॉल टी, ये टाइम पीरियड और फ्रीक्वेंसी का relation F is equal to one upon capital T, ठीक है। तो अभी तक देखिए तीन डेफिनेशन देख चुके हैं, पहले अपन ने वेवलेंथ का देखा, distance between two consecutive compressions और टू कॉन्सेक्यूटिव रेयरफैक्शंस, लैम्डा से रिप्रेजेंट करते थे, ऐसा यूनिट था मीटर। फ्रीक्वेंसी देखा, वो क्या था, how frequently does an event occur, ये ठीक है, या फिर number of oscillations per unit time हो जाएगा इसका परफेक्ट डेफिनेशन। ऑसिलेशन क्या होता है, चेंज इन डेंसिटी या pressure from maximum to minimum then back to maximum. चाहते तो आप ये बोल सकते हैं minimum to maximum and back to minimum. Frequency को एफ या म्यू स्टाइलिश we से रिप्रेजेंट करते हैं, तो F is equal to N upon small T हो जाता है। फिर हम लोगों ने इसका देखा ऐसा यूनिट हर्ट्ज होता है, बचे यूनिट्स भी देख लिए। फिर हमने देखा टाइम पीरियड के बारे में। टाइम पीरियड क्या होता है, एक कंप्लीट ऑसिलेशन को कितना टाइम उसे लग रहा है, ठीक है, ये देखा, तो उसे F is equal one by capital T वाला इसका आ जाता है हमारा डेफिनेशन। ऐसा यूनिट टाइम पीरियड का होता है सेकेंड्स। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट वाले बेटा कुछ। अब नेक्स्ट सिंपल सा है पिच। क्या है नेक्स्ट हमारा, पिच। बेटा एक गिवन वॉइस की फ्रीक्वेंसी को जो हम इंटरप्रेट करते हैं हमारा ब्रेन, उसे बोलते हैं हम लोग पिच। यानी क्या बताता हूँ, how brain interprets the frequency of an emitted sound, of an emitted sound, ठीक है। अब बेटा देखो पिच मतलब किससे रिलेटेड है, पिच मतलब हो गया हमारा रिलेटेड फ्रीक्वेंसी से। Higher the frequency higher the pitch, मतलब अगर फ्रीक्वेंसी बढ़ रही है मतलब पिच भी हमारा बढ़ रहा है, और ये अगर फ्रीक्वेंसी घट रही है मतलब क्या होगा हमारा पिच भी हमारा घट रहा है, ठीक है। बेटा ये श्रिलनेस ऑफ साउंड को मेजर करता है, किस चीज को साउंड मेजर करता है, मेजर्स श्रिलनेस ऑफ साउंड। बेटा ऐसा बोला जाता है लड़कियों की जो आवाज होती है वो ज़्यादा श्रिल होती है, मतलब उसकी फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होती है, पिच ज़्यादा होती है, और लड़कों की आवाज़ का पिच कम होता है, मतलब उसकी फ्रीक्वेंसी कंपेरेटिवली हमारी कम होती है। फाइन लिया। तो देखिए ये डेफिनेशन अपने क्या देख चुका है अभी तक के, पिच का देखा है, how brain interpret the frequency of an emitted sound, frequency से रिलेटेड है, पिच बढ़ रहा है मतलब फ्रीक्वेंसी बढ़ रही है, उल्टा फ्रीक्वेंसी बढ़ रही है मतलब पिच बढ़ रहा है, वैसा हमें इस चीज़ को समझना पड़ता है, ठीक है। अब देखिए मान लीजिए मैं आपको मैंने एक डायग्राम बना के बता रहा हूँ, एक ये मान लीजिए, दूसरा ये वाला मान लीजिए, ये बेटा इसमें लाल वाले की फ्रीक्वेंसी ज़्यादा है काले वाले की? आप देखोगे तो काले वाले की ज़्यादा है, number of oscillation per unit time ज़्यादा काले वाले में हो रहा है। तो ऐसा हो सकता है कि शायद से ब्लैक वाली लड़की की हो और लाल वाली लड़के की हो। आपका ऐसा क्वेश्चन आ सकता है, मतलब ए वाले लड़के की होने के चांसेस ज़्यादा है या बी वाले, तब बोलेंगे सर बी वाला, क्योंकि उसकी फ्रीक्वेंसी या उसका पिच कम है। समझा ये चीज़? चलिए बढ़िया। अब नेक्स्ट चीज़ देखते हैं अपन लोग। नेक्स्ट चीज़ क्या है हमारा, एम्पलीट्यूड।
बेटा एम्पलीट्यूड क्या होता है? It is the magnitude of disturbance on either side, या तो ऊपर या तो नीचे of a mean, sorry, on either side of the mean value in a medium. मैं लिख के बताता हूँ, magnitude of maximum disturbance, of maximum disturbance in a medium, in a what, in a medium on either side of mean value. तो इसका मतलब क्या हुआ है, देखो पहले एक बार मैं आपको डायग्राम समझाता हूँ, फट से आपको समझ में आ जाएगा। देखिए ये मान लीजिए जीरो वाली लाइन है, ये मीन वैल्यू नहीं है, ये हमारा डिस्टेंस हो गया, ये हमारा क्या बोलते हैं डेंसिटी या प्रेशर था, ठीक है, ये जीरो है मान लीजिए यहाँ पे से, ठीक है, डेंसिटी या प्रेशर। अब ये मेरा मीन है, ठीक है, ये ना इक्विलिब्रियम वाला है, एक मिनट थोड़ी। तो बेटा देखिए ये मीन वैल्यूज पे है मेरा, इस पे से या तो मैक्सिमम ऊपर या मैक्सिमम नीचे कितना जा रही है उसे बोलते हैं हम लोग एम्पलीट्यूड। मतलब ये चीज़ मेरी क्या हो गई है, ये हो गई मेरी एम्पलीट्यूड। एम्पलीट्यूड को रिप्रेजेंट किया जाता है कैपिटल ए से, ठीक है, मैग्नीट्यूड को रिप्रेजेंट किया जाता है कैपिटल ए से। तो अपने डेफिनेशन क्या देखा इसका, magnitude of maximum disturbance in a medium on either side of mean value. ये सॉरी तो सॉरी क्या हो गया भाई, ये देखिए ये, ये मेरी क्या है, मीन वैल्यू है। समझिए अभी आपको एम्पलीट्यूड। अब इसका एस आई यूनिट क्या होता है, अगर मैं डेंसिटी के साथ में इसको प्लॉटिंग कर रहा हूँ, डेंसिटी के साथ में, तो मेरा एस आई यूनिट डेंसिटी वाला चलेगा, पर अगर प्रेशर के टर्म से बात कर रहा हूँ तो मेरा एस आई यूनिट प्रेशर वाला चलने वाला है, तो डिपेंड करेगा। अब देखो बेटा, जो मेरा एम्पलीट्यूड रहता है ना, वो एनर्जी को रिप्रेजेंट करता है या लाउडनेस को रिप्रेजेंट करता है। हेलो, देखो मैं जम के बोला, मतलब इसमें एनर्जी भी ज़्यादा थी और एम्पलीट्यूड भी ज़्यादा थी, इसलिए ये आवाज़ दूर तक ट्रैवल करती है। वही हेलो, मैंने धीरे से बोला, सॉफ्ट थी मेरी आवाज़, मतलब एम्पलीट्यूड भी कम थी और एनर्जी भी कम है, मतलब कम डिस्टेंस पर ट्रैवल करेगी। इसलिए जब अपन एग्जाम में चीटिंग करते हैं आजू बाजू वालों से, तो अपन विस्पर करते हैं जिससे टीचर तक आवाज़ ना पहुंचे। यही अपने को ग्राउंड के एक कोने से दूसरे के बंदे को आवाज़ देनी थी खूब दूर, तो अपन जम के चिल्लाते हैं जिससे डिस्टेंस ज़्यादा रहे। तो अपनी लाउडनेस किसके थ्रू डिफाइन होती है? परफेक्ट, हमारी लाउडनेस डिफाइन हो जाती है एम्पलीट्यूड के थ्रू डिफाइन, ठीक है। अब देखिए बेटा, लाउडनेस और सॉफ्टनेस का एक बार बता देता हूँ आपको, यहाँ पर लिख सकते हो, चलिए लाउडनेस सॉफ्टनेस में, लाउडनेस में एनर्जी ज़्यादा है मतलब एम्पलीट्यूड ज़्यादा है, सॉफ्टनेस में एनर्जी कम है मतलब एम्पलीट्यूड भी कम है। ये लार्जर डिस्टेंस ट्रैवल करेगा, लार्जर डिस्टेंस, और ये स्मॉलर डिस्टेंस ट्रैवल करने वाला है। यहाँ तक सब कुछ ठीक है। अब बेटा आपको एक और चीज़ बता दूं मैं, दो वर्ड्स है बेटा, एक है लाउडनेस और दूसरा वर्ड है इंटेंसिटी। क्या है? इंटेंसिटी। बेटा ये दोनों वर्ड इंटरचेंजेबली अपन यूज तो कर लेते हैं, पर दोनों वर्ड का मीनिंग अलग अलग है। देखो पहले मैं लिखता हूँ, आपको समझाता हूँ क्या है। लाउडनेस क्या है? It is response of our ear for a sound of given amplitude, of given amplitude क्या है बता दो, रुक जाइए। और इंटेंसिटी क्या है? It is sound energy received per second, per second per unit area, per unit area. इसे क्या बोलते हैं अपन लोग? इंटेंसिटी बोलते हैं। लाउडनेस क्या होता है बेटा? हमारा कान का रिस्पॉन्स एक गिवन एम्पलीट्यूड के लिए ऑफ साउंड ऑब्वियसली। और इंटेंसिटी क्या होता है? कितनी साउंड एनर्जी रिसीव हुई है per unit area per second, इसे बोलते हैं हम लोग इंटेंसिटी। देखो ज्यादा कुछ आने नहीं वाला है, इन दोनों को प्लेनली आप रट लोगे तो हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए एक बार फटाफट फटाफट क्विक रिवीजन ले लेते हैं स्टार्टिंग से, अब भी लिया था बट एक बार ले लेते हैं। वेवलेंथ क्या था? Distance between two consecutive compression और रेयरफ्रैक्शन, इसे हम लैम्डा से रिप्रेजेंट करते हैं, ऐसे यूनिट इसका मीटर होता है। फ्रीक्वेंसी क्या था? How frequently an event occurs. Proper definition क्या था? Number of oscillations per unit time. तो फॉर्मूला क्या हो गया था? एफ या फिर mu is equal to N upon T. ऐसा यूनिट होता है हर्ट्ज इसका, बचे हुए यूनिट्स भी देख चुके हैं। टाइम पीरियड कैपिटल टी से रिप्रेजेंट होता है, मतलब क्या है, एक कंप्लीट ऑसिलेशन के लिए कितना टाइम लग रहा है, ऐसा यूनिट क्या होता है इसका सेकंड। रिलेशन क्या है? Frequency is equal to one upon time period, या time period is equal to one upon frequency. चलिए ठीक है। पिच जो अभी हमने देखा वो क्या है, हमारा ब्रेन एक गिवन आवाज को कैसे, की फ्रीक्वेंसी को कैसे इंटरप्रेट कर रहा है। Higher the frequency higher the pitch, lower the frequency lower the pitch. लड़कियों की फ्रीक्वेंसी बोला जाता है ज़्यादा होती है। चलिए ठीक है। फिर हम लोगों ने एम्पलीट्यूड के बारे में देख लिया। एम्पलीट्यूड क्या है? Magnitude of maximum disturbance in a medium on either side of mean value. जितनी ज़्यादा एम्पलीट्यूड रहेगी उतनी ज़्यादा एनर्जी रहेगी, उतना दूर तक ट्रैवल करेगा। वाइस वर्सा फॉर सॉफ्ट वाले सॉफ्टनेस के लिए। फिर लाउडनेस और इंटेंसिटी का हमने देख लिया डिफरेंस, मैंने बता दिया आपको रटना है। लाउडनेस क्या होता है? Response of our ear for a given sound of given, for a sound of given amplitude. और इंटेंसिटी क्या होता है? Sound energy receive per second, sound energy receive per second per unit area. ठीक है। अब नेक्स्ट चीज अपन क्वालिटी करके एक होता है, जिसे हम टिम्बर भी बोलते हैं, उसके आने पड़ते हैं। देखो आपका कई बार हुआ होगा, आप कहीं और देख रहे थे, पीछे से किसी ने आवाज़ दिया, आपने फट से बोल पता, मैंने आपको पता चल गया किसने आवाज़ दिया था, तो वो आवाज़ हम जो रिकॉग्नाइज कर लेते हैं वो क्यों कर पाते हैं? क्योंकि उसकी क्वालिटी की हमें आदत है कि हाँ ये आवाज़ इसकी है या उसके टिम्बर की आदत है। तो वो चीज़ चलिए अपन नोट से देखते हैं। It is the characteristic property of sound that helps us to differentiate one sound from another having same frequency and loudness. ठीक है, मतलब ऐसा नहीं किसी की आवाज़ तेज है इसलिए अपन इंटरप्रेट कर पाए, या उसकी फ्रीक्वेंसी अलग है इसलिए अपन इंटरप्रेट कर पाए, ऐसा नहीं है। हम लोग दो लोग जिनकी आवाज़ की लाउडनेस भी अगर सेम हो, फ्रीक्वेंसी भी सेम हो, बट स्टिल हम डिफ्रेंशिएट कर पा रहे हैं, क्यों? उसकी क्वालिटी के कारण। देखिए ये आपके एनसीईआरटी में दिया हुआ नहीं है, बट स्टिल मैंने बताया है। फिर देखो फ्लूट का अगर मैं प्लॉटिंग करूँ तो देखो इसकी क्वालिटी ऐसी बनती है, वही नीचे कोई तो भाई क्लैरिनेट का कुछ होता होगा, पता नहीं मुझे। ये अलग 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 इंस्ट्रूमेंट्स की अगर मैं सेम फ्रीक्वेंसी पे करूँ तो भी मैं पता कर पाता हूँ कौन सा इंस्ट्रूमेंट कौन सा वाला है। क्यों? क्योंकि क्वालिटी या टिम्बर अलग अलग होता है इसका आंसर, ठीक है। अगेन बहुत कुछ है नहीं इस चीज़ से हमें इतना परेशानी होने नहीं वाला। एक क्वेश्चन ऐसा ऐसा आ सकता है कि आंखें बंद थे आपकी, आप किसी ने आवाज़ दिया, आप उसकी आवाज़ पहचान पाए, ये कौन सी प्रॉपर्टी हो गई, ये क्वालिटी हो गई। या क्वालिटी को डिफाइन कर दीजिए, ये वेव फॉर्म्स बनाने के लिए आने नहीं वाले। वैसे आपको ये चीज़ पता है क्या, आजकल जो सिंगर्स होते हैं वो ऑटो ट्यून करके एक चीज़ यूज़ करते हैं। वो क्या करता है, इन्हीं क्वालिटी ऑफ साउंड को इंप्रूव करता है, तो आपका आवाज़ और अच्छी लगने लग जाती है। पहले के ज़माने में बेटा इतनी सब चीज़ें होती नहीं थी, अब भी अभी ये सब चीज़ें आई है, इसलिए अपने को आवाज़ और अच्छी लगती है। क्यों? उसे सॉफ्टवेयर के थ्रू हम लोग और अच्छा कर लेते हैं। चलिए ठीक है, हमने क्वालिटी देख लिया। अब नेक्स्ट सिंगल सिंगल, चलिए ये वो भी नोट से ही देख लेते हैं यार, ये फुद्दू से ये सब चीज़ें भी, ये इतना रटने नहीं है आपको, ऐसे इतना समझने नहीं, सिंपल रटना है। टोन का मतलब क्या होता है, अगर आवाज़ में एक ही फ्रीक्वेंसी है, मान लीजिए फिफ्टीन हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी है, बस खत्म, तो उसे बोलते हैं अपन लोग टोन। नोट क्या होता है, वो एक मिक्सचर ऑफ फ्रीक्वेंसी हो, मतलब पंद्रह की भी है, पच्चीस की भी है, बारह की भी है, अठारह की है, सबका मिक्सचर मिला के आपको आवाज़ आ रही है, तो वो क्या होता है, नोट। अगेन बहुत काम का नहीं है। स्पीड, ये तो बच्चा बच्चा आता है, स्पीड क्या होता है, distance per unit time. Again ये भी इतना काम का नहीं है, बट अपने को दिया हुआ एक एक मार्क के लिए आ सकता है कुछ भी इसका, इसके लिए। तो चलो अब एक बार नोट से पढ़ते हैं, फिर मैं आपको कुछ ये ऐसे वाले वेव फॉर्म्स का क्वेश्चन बताने वाले हूँ जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं कई बार। सबसे पहले देखिए वेवलेंथ अपन पढ़ चुके थे, distance between two consecutive compression और रेयरफ्रैक्शन, रिप्रेजेंट लैम्डा से करते हैं। ऐसा यूनिट उसका क्या हो जाता है, मीटर हो जाता है। फ्रीक्वेंसी क्या है, number of oscillations per unit time, represent अपन इसे म्यू या एफ से करते हैं। ऐसा यूनिट क्या है, हर्ट्स, बचे हुए यूनिट्स भी दिए हुए आपको हर्ट्स के। फिर इसके बाद में टाइम पीरियड, एक ऑसिलेशन को कितना टाइम लगता है, रिप्रेजेंट करते हैं कैपिटल टी से। Relation between time period and frequency क्या होता है, F is equal to one by T या T is equal to one by F, कुछ भी कर सकते हो। पिच क्या था कि हमारा ब्रेन एक गिवन साउंड को और फ्रीक्वेंसी, गिवन फ्रीक्वेंसी को कैसे इंटरप्रेट करता है, उसे हम पिच बोलते हैं। पिच बढ़ रही है मतलब फ्रीक्वेंसी बढ़ रहा है, पिच घट रही है मतलब फ्रीक्वेंसी घट रहा है। बोला जाता है लड़कियों की पिच हायर होती है। चलिए ठीक है, अब देखिए ये वही वाला दिया हुआ है, मैंने आपको एक के अंदर एक बना के दिखाया था, इसमें दो अलग अलग इसमें बता दिया है। देखिए इन दोनों में उसने एम्पलीट्यूड सेम रखा है, क्या डिफरेंट किया उसने, उसने फ्रीक्वेंसी या पिच अलग किया है। एम्पलीट्यूड क्या था कि it was a measure of, uh, magnitude of maximum disturbance on either side of the mean value, ठीक है। तो एम्पलीट्यूड का रिप्रेजेंट ए से करते हैं, ऐसा unit same as that of pressure या डेंसिटी होता है। लाउड साउंड मतलब हायर एम्पलीट्यूड मतलब हायर एनर्जी, ज़्यादा डिस्टेंस करके चलता है, और सब कुछ उल्टा सॉफ्ट साउंड के लिए। अब ये देखिए ये दोनों इसमें एम्पलीट्यूड अलग अलग है, लेफ्ट साइड वाला लाउड साउंड है, राइट साइड वाला देखिए देखा, ये देखिए ये वाला लाउड साउंड है, ये वाला सॉफ्ट साउंड है, दोनों की फ्रीक्वेंसी सेम है, देख लीजिए बेटा, बट क्या अलग अलग है, एम्पलीट्यूड अलग अलग है। या देखिए अगर आपको ऐसा बोल दिया कि ऐसा वेव फॉर्म बनाइए, दो वेव फॉर्म है जिनके एम्पलीट्यूड अलग अलग हो बट फ्रीक्वेंसी सेम हो, तो आप ये वाला बना सकते हो, या फिर चलिए यहाँ पर लिखा है तो आपको कैसे कर सकते हो आप लोग, मैं एक के अंदर ही बना के दिखाऊं जिससे आपको कंपैरिजन के लिए ईजी हो जाए। एम्पलीट्यूड अलग अलग हो और फ्रीक्वेंसी सेम हो, मतलब देखो ये हो गया और ये, सॉरी, ये देखिए एम्पलीट्यूड सबकी सेम है बट फ्रीक्वेंसी, अरे, फ्रीक्वेंसी दोनों की सेम है, ग्रीन की भी रेड की, बट एम्पलीट्यूड अलग अलग है। अब एक क्वेश्चन में जैसे आपको ना बताना भूल गया था, बट जितना ये लेंथ है उतना ही ये रहेगा, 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 सबकी सब सेम रहेंगे। वैसे रियल लाइफ में ऐसे पर अपन जो करने वाले हैं सर उसमें एम्पलीट्यूड पूरा समय सेम रहने वाला है। सेम वे में अगर ये जो मैं लेंथ ले रहा हूँ वही लेंथ ये रहने वाली है, उतनी लेंथ ये रहने वाली है, उतनी ये रहने वाली है, ठीक है ना। तब एम्पलीट्यूड कोई भी वेव से आप लोग ढूंढ सकते हैं अपने इस स्टैंडर्ड में, फाइन। ये किसका एग्जाम्पल हो गया, दोनों की फ्रीक्वेंसी सेम होना बट एम्पलीट्यूड अलग अलग होना। अब एक और ले लेते हैं, दोनों की फ्रीक्वेंसी अलग अलग होना बट एम्पलीट्यूड सेम होना वाला, ठीक है सर। फ्रीक्वेंसी सेम करना है, अच्छा, फ्रीक्वेंसी अलग अलग करना है बट एम्पलीट्यूड सेम करना है ना मैं, तो मान लीजिए मैं मैक्सिमम यहाँ तक के जाने वाला हूँ, मिनिमम मैं यहाँ तक के जाने वाला हूँ मान लीजिए, ठीक है। एक ये हो गया, दूसरा ये देखिए आप लोग, देखिए ग्रीन वाली की फ्रीक्वेंसी ज़्यादा है, एम्पलीट्यूड सेम है, फ्रीक्वेंसी ज़्यादा है मतलब क्या ज़्यादा हो गया, पिच ज़्यादा हो गया हमारा, मतलब हो सकता है ग्रीन वाली लड़की की और ब्लैक वाली लड़के की हो, ये हो गया बेटा। फिर आप लोगों को और भी कुछ पूछ सकता है कि मे बी वेवलेंथ अलग अलग हो बट एम्पलीट्यूड सेम हो, तो देखो अभी वेवलेंथ अलग अलग हो बट एम्पलीट्यूड सेम हो, तो देखिए वेवलेंथ क्या था, दो कॉन्सेक्यूटिव क्रेस्ट और ट्रो के बीच का डिस्टेंस था, देखिए ये हो गया इतना बड़ा वेवलेंथ। दूसरा वाला देखिए जैसा करके ले जाऊँगा, दूसरे वाले का वेवलेंथ इतना हो गया। देखिए एम्पलीट्यूड सेम है बट वेवलेंथ अलग अलग है। आपको थोड़ा बहुत शायद रियलाइज होगा सर फ्रीक्वेंसी भी तो वैसे ही हो रहा है, बेटा वेवलेंथ और फ्रीक्वेंसी रिलेटेड है, अपन आगे देखने वाले हैं नेक्स्ट लेक्चर में। अभी के लिए आप इतना समझ के चलिए, ठीक है। चलिए अब नोट्स पे वापस से, हमने क्वालिटी या टिम्बर के बारे में देखा था, क्या देखा था हम लोगों ने, characteristic property of sound that helps us to differentiate one sound from another having same frequency and loudness. ये नीचे ग्राफ व्राफ बनाने की जरूरत नहीं है आप लोगों को। फिर ये फुद्दू फुद्दू से टोन और नोट का डेफिनेशन देखा था, टोन मतलब सिंगल फ्रीक्वेंसी, नोट मतलब मल्टीपल फ्रीक्वेंसी वाली साउंड, स्पीड तो डिस्टेंस पर यूनिट टाइम होता है। फिर लाउडनेस और इंटेंसिटी के बीच का डिफरेंस देखा था हमने। लाउडनेस क्या होता है बेटा, response of our ear for a sound of given amplitude, और इंटेंसिटी ऑफ साउंड होता है sound energy receive per unit area per unit time, या receive per second per unit area, समझा बेटा। देखिए आपको क्या करना है, आपको प्लीज डेफिनेशन अच्छे से याद रखनी है, प्लस मतलब समझ के रखना है। एक आखिरी बार मैं चीज़ों का जो इंपॉर्टेंट चीज़ है उसका मतलब आपको बता रहा हूँ नोट्स के थ्रू ही, क्योंकि हम नोट्स के थ्रू पढ़ते हैं ज़्यादा। वेवलेंथ क्या है बेटा, ये देखिए ये कॉन्जिक्यूटिव क्रेस्ट या फिर कंप्रेशन ऑफ या कॉन्जिक्यूटिव रेयरफैक्शन के बीच के डिस्टेंस को अपन बोलते हैं वेवलेंथ, ठीक है। नेक्स्ट अपन लोग क्या देखते हैं सर, फ्रीक्वेंसी का मतलब क्या होता है, कितना ज्यादा बार एक इवेंट अकर कर रहा है। टाइम पीरियड क्या होता है, एक पूरे ऑसिलेशन को होने के लिए कितना टाइम लग रहा है। पिच विच इतने काम का नहीं है अभी के लिए, जो अपन नेक्स्ट लेक्चर के देखें। एम्पलीट्यूड, ये देखिए, ये डायग्राम में देख लीजिए, ये दिख रहा है आपको कैपिटल ए बना हुआ, ये होता है एम्पलीट्यूड। ये दिख रहा है, ये फैला के बना हुआ वाला, ये आपका वेवलेंथ है बेटा। ये देखिए, ये एम्पलीट्यूड, नीचे भी आप वेवलेंथ ऐसा ही मेजर कर सकते थे, चाहते थे ना आप तो एम्पलीट्यूड आप इसको भी बोल सकते हैं, this is amplitude, rather this is also amplitude, this is also amplitude. ये आपका क्या हो गया है, ये हो गया आपकी वेवलेंथ। वैसे ये भी आपकी क्या हो गई है, वेवलेंथ। तो ये सब के सब इंपॉर्टेंट वाले बेटा, ठीक है ना। Wavelength, amplitude, time period, frequency, ये चार आपको अच्छे से पता होना चाहिए। डेफिनेशन बच्चे भी पता होना चाहिए, बट नेक्स्ट लेक्चर जो है उसके लिए चार का बिल्कुल फिजिकल सेंस आपको पता होना चाहिए। कोई भी चीज़ में थोड़ा भी इशू आप मुझसे पूछ सकते हैं। फ्रीक्वेंसी मतलब मान लीजिए ये एक सेकेंड में कितनी बार कर रहा हूं ऐसा पूरा कंप्लीट ऑसिलेशन, उसे फ्रीक्वेंसी बोलते हैं। टाइम पीरियड मतलब ये एक करने के लिए कितना टाइम लगा, ठीक है। एम्पलीट्यूड मतलब maximum disturbance on either side of the mean value, और वेवलेंथ मतलब दो कॉन्जिक्यूटिव कंप्रेशन या रेयरफैक्शन के बीच का डिस्टेंस। समझा? श्योर? चलिए, थैंक यू गाइस।